c language की सीरीज़ में आज हम देखने वाले हैं आइडेंटिफायर्स का Part-2। पिछले लेक्चर में हमने देखा था कि आइडेंटिफायर्स कितने होते हैं, किसे आइडेंटिफायर्स कहते हैं, किस रूप में हमें उसे यूज़ करना होता है, और आइडेंटिफायर्स के अंदर जो तीन मेन कैटेगराइज्ड है उसमें से पहला था कांस्टेंट। उसका हमने देख लिया कि कांस्टेंट किसे बोलते हैं, कांस्टेंट कैसे यूज़ होता है, प्राइमरी कांस्टेंट कौन से है और सेकेंडरी कांस्टेंट्स कौन से हैं। और हमने प्राइमरी कांस्टेंट्स के बारे में भी थोड़ा बहुत देखा था। तो दोस्तों, अगर आपने आइडेंटिफायर्स का पहला पार्ट नहीं देखा है तो पहले वही देख लीजिए, क्योंकि अगर आपको कांस्टेंट्स के बारे में समझ आएगा तभी आप वेरिएबल और कीवर्ड्स की तरफ जा सकते हो। तो यदि आपने नहीं देखा है तो पहले वो देख लीजिए। आज हम देखने वाले हैं वेरिएबल्स। अब वेरिएबल्स किसे कहते हैं? वैसे हमारी मैथमेटिकली हम देखते हैं कि वेरिएबल्स का मतलब होता है कि जिसकी वैल्यू चेंज होती है। अब हमारे c language में भी ये बात सही है, लेकिन ये सेकेंडरी थिंग्स है। तो प्राइमरी थिंग कौन सी है कि जो हमारी रैम है। अब हमारी रैम के अंदर समझ लो कि मेरा एक इंस्ट्रक्शन ब्लॉक है, एक है डेटा ब्लॉक। अब डेटा ब्लॉक और इंस्ट्रक्शन ब्लॉक कैसे काम करता है कि यदि मुझे समझ लो कि आप तीन स्टूडेंट्स के डेटा मुझे एंटर करवाने हैं। अब मुझे बताया गया है कि तीन स्टूडेंट्स के डेटा डालने हैं। अब वो जो तीन स्टूडेंट्स के डेटा मुझे इनपुट करवाने हैं वो हमारी इंस्ट्रक्शन हो गई। तो अब जो इंस्ट्रक्शन के अनुसार मैं जो डेटा डालूँगा, जैसे मैंने डाल दिया कि 10, तो वो यहाँ पे स्टोर हो जाएगा। अगर मैंने लिखा है 20 तो वो यहाँ स्टोर हो जाएगा, और अगर मैंने लिखा है 30 तो वो यहाँ स्टोर हो गया। मतलब कि जो हम डेटा डाल रहे हैं वो हमारे डेटा ब्लॉक्स के अंदर लोकेशन ले ले रहे हैं। तो अब वो जो तीन मैंने डेटा डाले हैं तो उसको मैं सेपरेट कैसे करूँ, उसको कैसे बताऊँ कि मेरा ये, ये ए है, ये 10 है, ये 20 है या 30 है। कंपाइलर कैसे समझेगा कि कौन सा डेटा मुझे कब यूज़ करना है और कैसे लेना है। यदि अगर मुझे बताया गया कि मुझे 20 पहले यूज़ करना है या फिर बताया है कि 10 बाद में यूज़ करना है, अगर मैंने उसको नाम नहीं दिया है तो वो सीक्वेंस में ही चलेगा। लेकिन मुझे अगर अलग-अलग चलाना है कि जो सीक्वेंस में ना हो तो हम कैसे यूज़ करेंगे। तो हम क्या करते हैं कि जो हमारे डेटा होते हैं तो डेटा को जो हम नाम दे देते हैं, यदि यहाँ पे मैंने दे दिया है नाम ए, बी और सी, तो ये जो ए, बी और सी है वो हमारे वेरिएबल है।
तो वेरिएबल का मतलब आप समझ गए होंगे कि जो हमें इंस्ट्रक्शन दी हुई है वो इंस्ट्रक्शन हमारी ये ब्लॉक में चली जाती है, जो 16 डिजिट आर्किटेक्चर है हमारा, तो वहाँ पे इंस्ट्रक्शन हमारी इंस्ट्रक्शन ब्लॉक में चली जाती है और हम जो डेटा इनपुट करवाते हैं वो हमारा डेटा ब्लॉक में जाता है और वो डेटा ब्लॉक में जाकर पर्टिकुलरली लोकेशन ले लेता है। तो ये जो लोकेशन ले लिया है उसको हम जो नाम बताकर डिफ्रेंशिएट करते हैं, सेपरेट करते हैं, तो उसको हम बोलते हैं वेरिएबल्स। तो आपको वेरिएबल्स का मतलब समझ आ गया होगा। तो अब वेरिएबल्स के अंदर कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन है कि हमारा वेरिएबल्स अल्फ़ाबेट, डिजिट और अंडरस्कोर ही होना चाहिए। जैसे कैपिटल ए से कैपिटल जेड, स्मॉल ए से स्मॉल जेड, या फिर कोई डिजिट ले लिया हमने पाँच, छः, दस, पंद्रह, बीस, ऐसी कोई भी डिजिट ले ली है, या फिर हमने अंडरस्कोर लिया है, तो ये हमारा कंपाइलर इस वेरिएबल्स को समझेगा और उसके हिसाब से वो प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करेगा। लेकिन अगर आपने ये तीन के अलावा कोई वेरिएबल का नाम डाल दिया है तो वो हमारा वैलिड नहीं होगा, हमारा कंपाइलर उसके कंपाइल नहीं कर पाएगा। दूसरा है रूल्स कि हमारा digit should not be first. अब जो हमने डिजिट लिखा है जैसे कि दो है, वो मेरा वेरिएबल पहले आना नहीं चाहिए। अगर मैं उसे लिख रहा हूँ तो मुझे पहले कोई अल्फ़ाबेट लिखना या पहले कोई कांस्टेंट लिखना है, बाद में ही मेरा वेरिएबल आएगा। अब जैसे मैंने लिख दिया, हमने कांस्टेंट में दिखा था कि इंटीजर आईएनटी के बाद में हम लिखते हैं वेरिएबल्स के नाम, जैसे ए ले लिया, टू ले लिया, फाइव ले लिया। लेकिन अगर मैं ये वेरिएबल्स को कांस्टेंट के आगे लिखूंगा, जैसे टू इंटीजर, तो ये गलत हो गया, टू कैरेक्टर ये गलत हो गया। तो ये सब हमें ध्यान में रखना होगा कि अगर हम जब वेरिएबल्स का यूज़ करते हैं तो वो हमारा इंटीजर के जो कांस्टेंट है उसके बाद में ही आने चाहिए, उसके पहले अगर आ गया तो हमारा प्रोग्राम गलत हो जाएगा। तो दोस्तों ये वेरिएबल्स के बारे में हमने देख लिया। अब हम देखने जा रहे हैं कीवर्ड्स, कि कीवर्ड्स किसके बोलते हैं। तो कीवर्ड्स का मतलब ये होता है कि जिसे हमें कोई पर्टिकुलरली चीज़ दे दी है, अब वो चीज़ के बारे में हमें बताया गया है कि ये ये चीज़ है जो इसकी पहचान कराती है। तो c language के अंदर भी कुछ वर्ड ऐसे ही है कि जो हमें प्रोग्राम की या c language की हमें पहचान बताते हैं।
तो वो एक रिजर्व्ड है और वो प्री डिफाइंड वर्ड्स है जो हमारी c language की लाइब्रेरी में इंस्टॉल हो चुके हैं, हम उसे चेंज नहीं कर पाते। तो कीवर्ड्स हम देखते हैं कि कौन-कौन से कीवर्ड्स हमारे प्रोग्राम में यूज़ होते हैं। तो ये है auto, break, case, continue, character, default. अब ये जो जितने भी कीवर्ड है c language के अंदर 32 कीवर्ड्स होते हैं। अब ये 32 कीवर्ड्स हम जब प्रोग्राम करते जाएंगे तब बीच में आते जाएंगे, तो तब तब हमें ज़्यादा समझ आएगा कि कीवर्ड्स का यूज़ कैसे करते हैं, कैसे यूज़ करना है और कैसे उसको प्रोग्राम में बताना है। तो ये हमें याद करने की ज़रूरत नहीं है, जैसे जैसे हमारा प्रोग्राम कंटिन्यू होगा इस तरह से हमारा कीवर्ड्स आगे आगे हमें बताते जाएंगे। तो यहाँ पे ये कीवर्ड्स हो गए जिसे हम चेंज नहीं कर पाते हैं। अब यहाँ पे हम समझ लो कि मेरे पास है ऑटो। अब ऑटो का जो ए है वो यहाँ पे स्मॉल है, तो यहाँ पे हमें स्मॉल ही बताना है। अगर आपने कैपिटल कर दिया तो हमारा कंपाइलर उसे कंपाइल नहीं कर पाएगा, क्योंकि ये जो कीवर्ड्स है वो हमारे जो भी लाइब्रेरीज है उसके अंदर यही रूप में बताए गए हैं। तो अगर हमने कैपिटल कर दिया तो ये कीवर्ड चेंज हो गया, तो कीवर्ड चेंज हो गया तो हमारा प्रोग्राम गलत हो सकता है। तो दोस्तों हमने आइडेंटिफायर्स के बारे में देख लिया। अब हम जो देखने वाले हैं वो है हमारा इंस्ट्रक्शन, वो मैं अगले मतलब कि नेक्स्ट लेक्चर में दिखा होगा। तो यदि आपको ये आइडेंटिफायर समझ आ गया है या आपको कोई परेशानी हो रही है तो आप मुझे कमेंट कर कर बता सकते हो कि सर ये प्रॉब्लम हो रहा है, ये प्रॉब्लम हो रहा है। तो यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो आप सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। और अगर आपको कोई मेरी हेल्प चाहिए या कोई मुझे कांटेक्ट चाहिए तो आप मुझे Android Sahil eighty nine at the rate Gmail dot com पर मेल कर सकते हो। तो दोस्तों शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। Thank you.